जंगल में ठंड बढ़ गई थी। ऐसे ठंड के मौसम में छोटी चिड़िया बहुत परेशान थी क्योंकि उसके घर की खिड़की भी टूटी हुई थी और दीवारों में से भी ठंडी हवा आती थी।
मम्मा, ठंड लग रही है। मम्मा, मुझे बहुत ठंड लग रही है।
आप मेरे पास आ जाएं बेटा, मैं आपको अपने पंखों में छुपा लेती हूँ। फिर चिड़िया का बच्चा अपनी मम्मा के पास चला जाता है। उनके पड़ोसी कौवों का घर अच्छे से बना हुआ था और उनका घर नया भी था। कौवा और कौवी अपने घर में बहुत आराम से बैठे हुए थे। कालू जी, छोटी चिड़िया तो ठंड से मर रही होगी।
हाँ गोरी, उसका घर तो टूटा हुआ भी है और बहुत कमजोर भी।
अगर ऐसे ही कुछ दिन और ठंडी हवा चलती रही तो वो चिड़िया और उसका बेटा तो ठंड से ही मर जाएंगे। वो बैठे ऐसे बातें कर रहे थे कि उनके घर के दरवाजे पर दस्तक होती है। कौन कौन है? मैं हूँ चिड़िया, आपकी पड़ोसन कवि बहन। आज रात मुझे अपने घर में आ लेने दें, मेरे बेटे को बहुत ज्यादा ठंड लग रही है।
ना ना गोरी ना, इसे अंदर ना आने देना। इसका बेटा सारी रात चूं चूं करेगा, ऐसे हमारे जग्गू की नींद भी खराब होगी।
चिड़िया, ना भाई, हमारा बेटा सो रहा है। अगर मैंने दरवाजा खोला तो मेरा घर भी ठंडा हो जाएगा और मेरे बेटे को ठंड लग जाएगी। कवि बहन, मैं विनती करती हूँ तुम्हारी, प्लीज मुझे आज की रात अपने घर में रख लें।
एक बार सुना नहीं, चल भाग यहाँ से, बड़ी आई पड़ोसन हमारी।
चिड़िया निराश होकर फिर से अपने टूटे हुए घर में चली जाती है। सुबह हो जाती है और चिड़िया अपने बेटे को लेकर धूप में बैठी हुई रात की ठंड दूर कर रही थी। कुकू बेटा, आज की रात तो गुजर गई, अब हमें कुछ ना कुछ करना होगा।
मम्मा, क्यों ना हम अपने घर की दीवारों पर केले के पत्ते लगा लें, ऐसे हम ठंडी हवा से बच सकेंगे।
हाँ कुकू बेटा, आइडिया तो अच्छा है आपका। केले के पत्ते बड़े भी होते हैं और मजबूत भी, मगर हम केले के पत्ते लेंगे कहाँ से?
नदी के पास। मम्मा, नदी के पास केले का पेड़ है, हम उस पेड़ से केले के पत्ते ले आते हैं।
फिर मम्मा चिड़िया और उसका बेटा नदी पर जाते हैं। चिड़िया अपनी छोटी सी चोंच से केले के पत्ते तोड़ रही थी और उसका बेटा कुकू उन्हें एक जगह इकट्ठे कर रहा था। कुकू बेटा, आज के लिए इतना ही काफी है। आज हम खिड़की और सामने वाली दीवार पर ये पत्ते लगा लेते हैं, बाकी का काम हम कल करेंगे। फिर वो माँ बेटा केले के कुछ पत्ते लेकर वापस होते हैं। घर जाकर मम्मा चिड़िया सबसे पहले टूटी हुई खिड़की पर केले के पत्ते लगाती है और फिर सामने वाली दीवार के छेद अच्छे से बंद कर देती है। वो माँ बेटा थक जाते हैं। रात भी हो जाती है, मगर आज की रात उन्हें ठंड गुजरी हुई रात से थोड़ा कम लग रही थी। दूसरे दिन वो माँ बेटा फिर से वही काम करते हैं। वो सारा दिन केले के पत्ते ला ला कर अपने घर के बाहर लगाते रहते हैं और ऐसे शाम तक वो अपने घर को केले के पत्तों से अच्छी तरह ढक लेते हैं। कुकू बेटा, अब हम थोड़ी सी सूखी घास भी जमा कर लेते हैं, ऐसे हमारे घर के अंदर घोंसले भी गर्म रहेंगे।
मगर मम्मा, सूखी घास कहाँ से मिलेगी?
पहाड़ों के पास, पहाड़ों के पास है सूखी घास। ऐसे वो माँ बेटा सूखी घास लेने चले जाते हैं। कालू, चिड़िया ने तो अपने घर की मरम्मत केले के पत्तों से कर ली है।
हाँ गोरी, मगर चिड़िया को मालूम नहीं कि इस जंगल में अभी बर्फ भी गिरेगी, वो तो ठंड से जरूर मरेगी।
कालू जी, हम ठंड के दिनों में क्या करेंगे?
हम सूखी लकड़ियां जमा कर लेते हैं, हम उन दिनों में आग जलाकर घर को गर्म कर लिया करेंगे।
फिर कौवा और कौवी सूखी लकड़ियां जमा करने लगते हैं। वो अपने घर के करीब से सारे ही सूखे हुए पेड़ काट लेते हैं और उन्हें उठा उठा कर अपने घर में ले आते हैं।
गोरी, अब बस कर जाओ, अब तो घर में जगह ही नहीं बची।
कालू जी, दो चार और ले आते हैं सूखी लकड़ियां, कहीं ऐसा ना हो कि कोई और पक्षी ले जाए। ऐसे वो लालच में आकर कुछ और लकड़ियां अपने घर में रख लेते हैं। रात हो जाती है। चिड़िया अपने बेटे के साथ अपने घोंसले में बैठी हुई थी। उनकी लगातार मेहनत से उनका घर अब ठीक हो गया था। अब तो चिड़िया के घर में थोड़ी भी हवा नहीं आ रही थी।
मम्मा, हमारी मेहनत रंग ले आई है, अब हम ठंड से बच सकेंगे।
कौवा और कौवी भी अपना घोंसला लकड़ियों के ऊपर रखकर बैठे हुए थे कि तड़-तड़ की आवाज आती है और वो शाख जिस पर उनका घर था वो टूट जाती है और उनका घर गिर जाता है। भारी लकड़ियों के बोझ से उनका घर गिर जाता है। कौवा और कौवी बच तो जाते हैं, मगर ठंडी हवा उनके शरीर को जमा रही थी।
कालू, बर्फ तो गिरे या ना गिरे, मगर ये लकड़ियां हमें ले डूबी। मैंने तुमसे कहा भी था कि ज्यादा लकड़ियां ना लाओ, तुम भी तो मेरी एक नहीं सुनती हो।
वो छोटी चिड़िया तो बहुत मजे से अपने घर में सो रही होगी।
कौवा वहां से उड़ता है।
कालू, कहाँ चले?
मैं तो जा रहा हूँ चिड़िया की विनती करने, हो सकता है वो हमें अपने घर में आ लेने दे।
रुको, मैं भी चिड़िया बहन से सॉरी कर लूंगी।
ऐसे वो बड़े बड़े कौवे कमजोर चिड़िया के घर जाते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है, हमेशा दूसरों की मदद करें, क्योंकि किसी समय हमें किसी कमजोर की भी जरूरत पड़ सकती है। आपका धन्यवाद। चिड़िया के घर के पास जंगल में गुलाब के दो पौधे थे। एक पर लाल गुलाब लगते थे और दूसरे पर पीले। दोनों की तितलियों से दोस्ती थी। मधुमक्खियां भी उनसे मिलने आ जाती। जंगल के पक्षी तो बार-बार उनकी खुशबू लेने आते।
मैं तो लाल गुलाब से ही दोस्ती करूंगा। चल पीले गुलाब, अपना मुंह दूसरी तरफ करो।
ये सुनकर पीला गुलाब गुस्से में आ जाता है, जबकि लाल गुलाब हंसने लग जाता है।
मेरे दोस्त कौवे, क्या मैं अपने पड़ोसी पीले गुलाब से ज्यादा सुंदर हूँ? तो और क्या, तुम्हारा रंग देखकर दिल खुश हो जाता है और इसका पीला रंग देखकर उल्टी आने को दिल करता है।
वो लाल गुलाब फिर से हंसता है।
लाल गुलाब, अगर तुम मेरी मानो तो तुम भी इससे दूर ही रहो।
हम पड़ोसी भी हैं और दोस्त भी, तुम यहाँ से जाओ। कौवा वहाँ से चला जाता है। वैसे कौवे की बातों में दम तो था। पीला पीला कौवे ने कहा, तुम्हें देखकर उल्टी आती है। मगर पीला गुलाब उसकी बात का कोई जवाब नहीं देता।
मम्मा, मैं अपने दोस्त पीले गुलाब से मिलने जा रहा हूँ।
जल्दी आना बेटा, फिर इकट्ठे नदी पर जाएंगे।
ओके मम्मा।
कुकू अपने दोस्त से मिलने चला जाता है।
मैं कब से आपका इंतजार कर रहा था। तितलियां भी आई, मधुमक्खियां भी, मैना भी आई, मगर आप इतनी देर से क्यों आए? कुकू, तुम इसे छोड़ो, मेरे पास आओ। कौवे ने कहा है मेरी खुशबू से दिल खुश हो जाता है, मैं सुंदर हूँ और ये पीला गुलाब एक फजूल का फूल है। मगर मुझे तो पीला गुलाब पसंद है। आप भी अच्छे हैं, मगर मुझे पीले वाला ज्यादा अच्छा लगता है। हर पक्षी कौवा नहीं होता जो केवल तुम्हारी ही सुंदरता की तारीफ करे। कुकू, आप मेरी खुशबू ले सकते हो।
ऐसा कहते हुए पीला गुलाब लंबी सांस लेकर अपनी खुशबू बखेरता है।
कल मैं अपने दूसरे दोस्तों से भी आपको मिलवाऊंगा। ये कांटा, ये कांटा मेरी पंखुड़ी में चुभ रहा है। कुकू प्लीज इसे यहाँ से हटा दो। मैं अभी करता हूँ लाल गुलाब।
फिर जैसे ही कुकू लाल गुलाब के करीब जाता है, लाल गुलाब अपनी एक कांटेदार शाख से कुकू को घायल कर देता है।
जो इस पीले गुलाब से दोस्ती करेगा उसे मैं अपने कांटे ही गिफ्ट करूंगा। तुम बुरे हो, तुम बहुत बुरे हो, मैं मम्मा को बताऊंगा।
इतना गुरूर अच्छा नहीं, दूसरों से जलने से अच्छा है दूसरों से दोस्ती करो, खुद को बदल लो। मेरे पड़ोसी, जिंदगी की क्या खबर, रहे ना रहे। तुमसे दोस्ती और तुम्हारे दोस्तों से दोस्ती कभी नहीं। कौवे ने मेरी आंखें खोल दी हैं। वो लाल गुलाब बहुत घमंडी हो गया था। वो अपने पड़ोसी का हमेशा दिल दुखाता। कुकू रोता हुआ घर चला जाता है। कुकू बेटा, ये क्या हुआ? आपके पंख से तो खून बह रहा है।
मम्मा, वो मेरे दोस्त का पड़ोसी लाल गुलाब, उसने अपनी कांटेदार शाख से मुझे मारा। वो बहुत बुरा है।
आप फिर कभी उसके पास न जाना और ना ही उसकी खुशबू लेना।
हेलो दोस्त, मेरे लाल गुलाब, तुम केवल मेरे ही दोस्त हो। लाल और काला दो ही तो रंग हैं, तुम लाल और मैं काला। <laughs> देखो तो तुम्हारा पड़ोसी कैसे जल रहा है हमारी दोस्ती से।
दूर से एक इंसान को उस तरफ आता हुआ देखकर कौवा जल्दी से उड़कर पास वाले पेड़ पर बैठ जाता है।
ये ठीक है, मुझे ऐसे ही लाल गुलाब की जरूरत थी। नहीं, मुझे मत तोड़ना, मैं मर जाऊंगा, मैं बहुत सुंदर हूँ। छोटा फूल मरने से डरता है। मैं मर रहा हूँ मेरे पड़ोसी।
यही जीवन है। अगर वही वो पल जो तुमने मुझसे लड़ाई में गुजार दिए खुशियों से गुजार देते तो यही जीवन सदियों लंबा लगता। मुझे माफ करना मेरे दोस्त, मैं कुछ नहीं कर सकता। फिर वो इंसान लाल गुलाब को तोड़कर टोकरी में रख लेता है और वहाँ से चलता है। कालू कौवा झट से उड़कर पीले गुलाब के पास आकर बैठ जाता है। अपनी बंद होती हुई आंखों से लाल गुलाब दूर से ये देख रहा था और मरते मरते उसे एहसास हो गया था कि कौवे की बातों में आकर उसने बहुत बड़ी गलती की थी।